शागित के मान सम्मान की बज़ए उनके साथ धोखा धड़ी की जाए तो क्या कहना इसकी एक बानगी भीवानी में देखने को मिली बतादे की गाउं चांग निवासी रामधन आजाद हिंद फौच के सिपाही रहते देश के लिए जान दी सरकार ने रामधन के नाम पर उसकी मा हरवाई को हिसार में साड़े बारा एकड़ जमीन दी ये साड़े बारा एकड़ जमीन हरवाई के मरने के बाद उसकी दो बेटियां समुन्दिवा दया के साथ चार बेटों शिवधन, बनारसी, प्यारेला तथा मौजीराम के नाम हो गई करोड़ो रुपई की ये जमीन अब हर बाई की दो बेटियांवा चार बेटों की आुलाद यानी करीब तीस लोगों के हिस्से में हो गई ऐसे में जमीन के कई हिस्सों में बढ़ता देख शिवधन के बेटे राम बाबू के मन में खोटा गया आजादी के दिवाने राम धन के भतीजे राम बाबू ने तिगडाना गाउंवासी राजकुमार ओर्फ बभली रेवडी खेडा गाउं निवासी मनवीर वा मालपोस गाउं निवासी मुकेश के साथ मिलकर सारी जमीन हडपली कुछ रोज पहले रामधन के भाई शिवधन की बेटी सुमन वा खुद रामबाबू ने S.P. गंगा रामपुनिया को इस पूरे मामले में शिकायत दे कर जांच की मांगी थी इस शिकायत को S.P. गंगा रामपुनिया ने Economic Cell In Charge S.I. राजबीर सिवाज को दी इस पर कारवाई करते हुए Economic Cell ने आज़ादी के दिवाने रामधन के बतीजे रामबाबू सहित मुकेश प्रेम वा अनुप को गिरफ्तार किया रामबाबू ने इन तीनों को अपने परिवार के सदस्तेव के तौर पर तहसील कारेले में खड़ा किया था SI राजबे सिवास ने बताया कि पूरी जमीन हड़ापने के लिए रामबाबू ने पूरे परिवार के सदस्तेव की जगह फर्जी लोगों की तहसील कारेले ले जाकर जमीन का मुक्तार नामा कर लिया यही नहीं इन सभी को आधार कार्ड वा राशन कार्ड सहित सभी कागजात फर्जी तयार करवाए गए उन्होंने बताया कि हिसार में ये जमीन करीब 20-25 करोड रुपए की थी जिसे इन्होंने कोडियों के भाव केवल 80-90 लाक रुपए में बेस दिया उन्होंने बताये कि इस मामले में कुछ अन्य लोगों के साथ फर्जी कागजात तयार करने वाला और तहसिल कारहले के कुछ कर्मचारी भी इस मामले में गिरफ़तार किये जाएंगे इस जमीन की असल मालिक हरवाई थी जिसके छे संताने थी दो लड़कियां और चार लड़कियां उनकी समुंदरी और दया अभी जिन्दा हैं दया उडिसा के अंदर रहती है और समुंदरी रिवाडी के इन में से सिर्धन का एक लड़का रामबब अपने साथियों इस वासी मालपोस मंदीप मनबीर वासी रिवाडी खेड़ा और राजमार उर्फ बबली इगड़ाना इनके साथ मिलकर इन्होंने फरजी अपने चाचाताओं के जिनके नाम ये जमीन मंदीप कैलास संजे वगेरा के नाम से फरजी मुक्चारणा में तयार कर वा और इस सम हमने आज चार आदमियों को गिरफदार किया है जिसमें से एक असल मुकेस वासी मालपोस और जो आदमी फरजी बना था गाउं धनाना का प्रेम कुमार है दूसरा रामबाबू पीसरा एक लड़का जिसने सिनाखत की थीन की ये लड़का रिवाडी खेड़ा का है अनूप जल्फर जल्फजी आईडि त्यार करने वाले को भी गिरफदार करेंगे और जो इनके मैन मुल्दीम मंधीब जिसने अपने साड़े और दो साथियों को अन्य फर्जी बना कर मुक़त्यार किया है उनको हम बहुत जल्फर जल्फदार करेंगे इसमें होसकता थासील ओफिस के भी कई करमचारिश में शामिल है हम उनका भी बाड़ा फोड़ करें इस जमीन की कीमत लगबग 20-25 क्रोड रुपे जमीन की इन्हों ने जमीन ये सारी लगबग 17-80 लाख रुपे के अंदर विक्री की भीवानी से अमन शर्मा जीन्द विधान सभाच चुनाव से जुड़ी हर खबर के लिए देखिए जीन्द की जंग केवल सत्य खबर पर आज ही लॉग इन करें www.sathya-kabar.in पर सब्सक्राइब करें यूट्यूब बैक्स्लैश सत्य खबर आप देख रहे हैं सत्य खबर सत्य सती बेबार